इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं Bank Account Validation Errors के बारे में। जी हाँ, इसके पहले हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया था कि कैसे आपको जो अपने इनकम टैक्स प्रोफाइल के अंदर Bank Account यहाँ पे वैलिडेट करना है। लेकिन देखिए कई सारे लोगों को काफ़ी सारी यहाँ पे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, जैसे कि वैलिडेशन एरर्स आ रहे हैं, restricted refund नाम की चीज़ आ रही है, PAN bank account IFSC linkage failed इस टाइप के एरर्स आ रहे हैं, Validation in progress इस टाइप के एरर आ रहे हैं और not eligible for the refund इस टाइप के एरर आ रहे हैं। तो इन एरर्स का मतलब क्या है, कैसे आपको इन एरर्स को यहाँ पे रिजॉल्व करना है, ये गाइस सारी जानकारी देने वाला हूँ उस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर दिखेगा। साथ में गाइस बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू अपनी आईटीआर फाइलिंग कराना चाहते हैं एक अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर, उसकी लिंक भी सिंपली आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं यहाँ पे Bank Account, तीन Bank Account यहाँ पे बेसिकली लिंक है। तो पहले हम लोग इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालते हैं। यहाँ पे अभी जो भी आप Bank Account लिंक वगैरह करते हैं तो कई लोगों को इस तरह का एक क्रॉस चेक मार्क लिखा होता है जिसके ऊपर लिखा होता है restricted refund. तो देखिए गाइस जिनका भी टीडीएस का रिफंड वगैरह बन रहा होता है वो लोग टेंशन के अंदर आ जाते हैं, क्या मेरा रिफंड इस Bank Account के अंदर क्रेडिट होगा कि नहीं होगा, क्योंकि नॉमिनेशन फॉर द रिफंड के ऊपर तो वो चेक कर देते, उसके बाद में भी उनको श्योरिटी वगैरह नहीं रहती है। तो देखिए गाइस ये एरर क्या है, तो इस एरर को जाने के लिए सिंपली गाइस जैसे आप व्यू बैंक डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको रिमार्क्स दिखाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है guys refund can be the credited only up to 50 lakh rupees due to name mismatch between the bank and the PAN card. जी हाँ, तो देखिए ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि गाइस आपका जो पैन कार्ड है उसके अंदर नाम अलग है और आपका जो Bank Account है उसके अंदर नाम अलग है। इसी चीज़ को वेरीफाई करने के लिए मैंने सिंपली जो है, इस पैन कार्ड होल्डर का यहाँ पे जो है बैंक स्टेटमेंट डाउनलोड कर लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों चीज़ें बेसिकली मेंशन है, लेकिन इनके जो पैन कार्ड के अंदर जो प्रोफाइल है उसके अंदर केवल फर्स्ट नेम मेंशन है। अल्टीमेटली पैन कार्ड के डेटाबेस में उनका केवल फर्स्ट नेम है, कोई भी लास्ट नेम नहीं है। तो गाइस यही डिफरेंस की वजह से, यही नेम के मिसमैच होने की वजह से यहाँ पे इस टाइप का रिमार्क्स आ रहा है। और ऑब्वियसली बात है गाइस मैक्सिमम लोगों का जो रिफंड अमाउंट है वो 50 लाख के यहाँ पे नीचे ही होता है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। अगर इस टाइप का अगर आपको एरर दिखता भी है तो सिंपली आप उसको इग्नोर कर सकते हैं और अपना आपका जो रिफंड वगैरह होगा वो प्रॉपर तरीके से क्रेडिट होगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस एरर को अगर आप रिजॉल्व करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने बैंक के अंदर बेसिकली जो है डिटेल्स अपडेट करवानी पड़ेगी। जो नाम पैन कार्ड के अंदर है वही नाम बेसिकली आपको अपने Bank Account के अंदर भी रखना पड़ेगा। अब गाइस हम लोग बात करते हैं दूसरे एरर्स के बारे में। यहाँ पे कई लोगों का जो Bank Account होता है वो सिंपली तरीके से फेल हो जाता है जब वो प्री वैलिडेशन की यहाँ पे रिक्वेस्ट डालते हैं और उनको जो एरर दिखाई देता है वो सिंपली इस तरह का दिखाई देता है, PAN bank account IFSC linkage failed. तो गाइस इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब सिंपली सी, सिंपल सा ये है कि जो इनकम टैक्स का जो सर्वर है, जब आपने यहाँ पे जो है प्री वैलिडेशन के लिए रिक्वेस्ट डाली है तो यहाँ पे इनकम टैक्स का सर्वर क्या करता है, बैंक के सर्वर को अप्रोच करता है और यहाँ पे क्रॉस वेरीफाई करता है कि जो पैन कार्ड यहाँ पे या जो बैंक डिटेल्स आपने यहाँ पे इंसर्ट की है उसके अंदर ये वाला पैन कार्ड इंसर्टेड है कि नहीं है।
अगर वो उसको डिटेल्स नहीं मिलती है तो इस टाइप के आपको यहाँ पे एरर दिखाई देते हैं। गाइस यहाँ पे भी जब मैं अपने प्रोफाइल वाले सेक्शन के अंदर गया तो यहाँ पे मुझे पता चला जब इस अकाउंट को यहाँ पे ओपन कराया गया था तो सिंपली आधार कार्ड के थ्रू ओपन कराया गया था और उस टाइम पे जो है पैन की डिटेल्स भी यहाँ पे दी गई थी, लेकिन मेनली जो नाम वगैरह है, जो सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन है, वो सारी आधार कार्ड से पिकअप की गई थी ऑटोमेटिकली। तो आप लोगों को पता होगा कि आजकल ऑनलाइन अकाउंट ओपन हो जाते हैं आधार कार्ड के थ्रू, ई के वाई सी के थ्रू। तो देखिए गाइस यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे प्रॉब्लम ये हुई कि जब यहाँ पे कोटक महिंद्रा का जो बैंक का सर्वर है वो सिंपली मेरे पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ में शेयर नहीं कर पा रहा है। तो गाइस इसको रिजॉल्व करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, सिंपली गाइस हम लोगों ने केवाईसी को अपडेट किया। तो गाइस हम लोगों ने जैसे यहाँ पे केवाईसी को अपडेट किया, हमने प्रॉपर तरीके से पैन नंबर वगैरह डाला ऑनलाइन ही, और हम लोगों ने जैसे केवाईसी को अपडेट किया तो उसके बाद में हमें ये एरर दिखना यहाँ पे सिंपली तरीके से बंद हो चुका था। तो गाइस अगर आपके साथ में भी ऐसी चीज़ हो रही है तो सिंपली आप अपने बैंक के अंदर जाइए और अपना जो पैन कार्ड है, अपना जो आधार कार्ड है, वापस आप बेसिकली अपने बैंक अकाउंट की एक बार री केवाईसी करा दीजिए, जिससे कि गाइस आपकी ये वाली प्रॉब्लम भी यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगी। अब गाइस बात करते हैं कि कई लोग यहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड करते हैं तो उनको Validation in progress करके काफ़ी टाइम का बेसिकली जो उनको वक्त लगता है, मतलब आप कह सकते हैं तीन तीन चार चार दिन हो जाते हैं, उसके बाद में भी उनकी स्क्रीन के सामने Validation in progress ही नजर आता है और यहाँ पे लिखा होता है not eligible for the refund. तो गाइस इसका सिंपली यहाँ पे क्या रीजन है, तो देखिए गाइस यहाँ पे मैं आप लोग को बताना चाहूंगा जो हमारे इंडिया के अंदर जो टॉप लेवल के बैंक है, जैसे प्राइवेट बैंक हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, बेसिकली एक्सिस वगैरह हो गया, एचडीएफसी वगैरह हो गया, या गवर्नमेंट बैंक्स में जैसे एसबीआई हो गया, कैनरा बैंक हो गया, या फिर और कोई भी अदर गवर्नमेंट जो टॉप मेजर का बैंक हो, तो उन सभी के जो अकाउंट्स होते हैं ना वो इंस्टेंटली यहाँ पे जो है बेसिकली प्री वैलिडेट हो जाते हैं। लेकिन गाइस कुछ यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गए या कुछ ऐसे बैंक्स गाइस जब मान लीजिए जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वगैरह है, तो गाइस उनके वैलिडेशन होने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। इवन हमारा जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का सर्वर है ना वो कई बैंक्स को तो यहाँ पे एक्सेप्ट भी नहीं करता है। तो गाइस यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हो, इन बैंक के जो बेसिकली आपके जो प्री वैलिडेशन होगा वो काफ़ी जल्दी तरीके से होता है, जिसके अंदर बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, कैनरा बैंक हो गया, अपना एसबीआई हो गया, I D I D B I हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एचडीएफसी हो गया, ये सारे बैंक इंस्टेंटली यहाँ पे फटाफट यहाँ पे जो है प्री वैलिडेट हो जाते हैं। लेकिन अगर आपने कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला बेसिकली बैंक अकाउंट डाला, जैसे गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, मैंने जैसे कि उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक डाल रखा है, एचडीएफसी का बैंक नहीं है ये, ये बेसिकली अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है जिसने एचडीएफसी के साथ में टाई अप वगैरह कर रखा है, मतलब अल्टीमेटली एक्वायर कर रखा है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप कोई भी कोऑपरेटिव बैंक डालते हैं या कोई भी स्मॉल फाइनेंस बैंक वगैरह का IFSC कोड वगैरह डालते हैं तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वक्त लग सकता है, आपको पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन का यहाँ पे वेट करना पड़ सकता है इस बैंक अकाउंट को यहाँ पे वैलिडेट करने के लिए। तो गाइस यहाँ पे मेक श्योर कीजिए अगर आपके पास में एक जो है अच्छा खासा नेशनलाइज लेवल का कोई बैंक है तो उसी को यहाँ पे इंसर्ट कराइएगा ताकि आपका इंस्टेंटली यहाँ पे प्री वैलिडेट हो जाएगा। साथ में गाइस कई लोगों का डाउट ये रहता है कि जब वो इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल करते हैं और लेट सपोज यहाँ पे अभी भी Validation in progress बता रहा है या नॉट प्री वैलिडेट बता रहा है, क्या उसके बावजूद भी वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं? तो डेफिनेटली वो कर सकते हैं। अगर लेट सपोज उनका रिफंड वगैरह कुछ भी नहीं बन रहा तो उनको इन चीज़ों की यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर प्री वैलिडेट बाई चांस नहीं भी होता या फिर फेल भी हो जाता है उसके बावजूद भी यहाँ पे आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न रिटर्न जो है बड़े ही आसान तरीके से फाइल कर सकते हैं।
बस हाँ, अगर आपका टीडीएस रिफंड बन रहा है तो मेक श्योर कीजिएगा यहाँ पे आपका एक अकाउंट एटलीस्ट यहाँ पे वैलिड होना चाहिए, तभी इसी अकाउंट के अंदर आपका रिफंड यहाँ पे बेसिकली क्रेडिट हो पाएगा। Guys, hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और हमारी वेबसाइट MyOnlineCA को चेकआउट करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thank you very much.